हेलो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ ब्लाउज़ में पाइपिंग लगाना सीखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और साथ ही चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने ब्लाउज़ का पिछला हिस्सा ले लिया है और साथ में ये राउंड नेक इसमें कटिंग किया हुआ है, जो मैंने कर लिया है पहले से ही। वैसे ये सिर्फ मैं पिछला हिस्सा ले रही हूँ, लेकिन आप अगर ब्लाउज़ में लगाते हैं तो आपको पूरे ब्लाउज़ में ये इसी तरीके से पाइपिंग लगानी है। अब देखिए, ब्लाउज़ में जिस तरीके का कपड़ा बचता है सेम मैंने उसी तरह का लिया है और अलग कलर इसलिए लिया है ताकि आप देख पाएँ कि पाइपिंग कैसी लग रही है। तो यहाँ पर हमें पाइपिंग बड़ी पट्टी नहीं मिलेगी, यहाँ पर हमें छोटी पट्टियों से काम चलाना पड़ेगा। तो ये आप किस तरीके से कटिंग करें कि आपकी पाइपिंग परफेक्ट बने और जो उभरा हुआ होता है कि भाई पाइपिंग उलट रही है, पलट रही है या अच्छे से खिंचाव नहीं आ रहा है, तो वो क्यों नहीं आ रहा है वो आप देखने वाले हैं। जैसे ये कपड़ा था मेरे पास बचा हुआ, हम अमूमन क्या करते हैं, लंबी पट्टियाँ निकालने के चक्कर में किसी भी तरीके से इसको तिरछा कर लेते हैं। जैसे मैंने ये कर लिया है, अब आपको पता चल रहा है कि भाई हमने लंबी पट्टियाँ बना ली है या लंबी पट्टियाँ हम ले लेंगे इससे, लेकिन ऐसा आपको बिल्कुल नहीं करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ वाला जो गैप है, जैसे यहाँ पर ये नौ इंच है, इसका मतलब यहाँ से भी आपको ये जैसे मैंने ले लिया ग्यारह इंच, यानी कि ये परफेक्ट ओरेब नहीं बनेगी, तो यहाँ पर भी मैंने नौ इंच किया है। अब जो हम ओरेब बनाएंगे, ये ओरेब जो होगी वो परफेक्ट होगी, बनने को वो भी ओरेब बन जाएगी, लेकिन जब हम पाइपिंग लगाते हैं तो अच्छे से वो पलटती नहीं है और जो पाइपिंग है वो पलट जाती है। और ओरेब अच्छी नहीं होगी तो पाइपिंग भी अच्छी नहीं बनेगी, पाइपिंग में जो खिंचाव आना चाहिए वो भी अच्छा नहीं आएगा। तो इस ओरेब का आप समझ लीजिए कि ओरेब आपको किस तरीके से कटिंग करनी है। ब्लाउज है, छोटी छोटी पट्टियों में ही हमें ओरेब मिलेगी, बड़ी पट्टी हमें मिलेगी नहीं इसमें। तो इसी तरीके से हमें छोटी छोटी पट्टियों को जोड़कर बड़ी पट्टी बनानी है। और यहाँ पर जो पट्टी की चौड़ाई है वो ले रही हूँ मैं एक इंच। तो इस तरीके से हमें एक एक इंच की चौड़ाई में ये पट्टियाँ कट कर लेनी है। इतना नाप करने की ज़रूरत नहीं है, आप अंदाजे से भी इसको कट कर सकते हैं। तो ये मैंने ले ली है। तो मैंने दो पट्टियाँ ही ली है क्योंकि मैं सिर्फ पीछे का नेक बना रही हूँ। आप पूरा नेक बनाते हैं तो इसी तरीके से आपको तीन चार पट्टियाँ लेनी है। अब देखिए ये इस तरीके से जॉइंट होगा, तिरछा का तिरछा हमें जॉइंट करना है, लेकिन हो सकता है पट्टी बड़ी छोटी हो तो पहले आप एक के ऊपर एक इसको इस तरीके से रख लें। और अगर आपको लगता है कि भाई दोनों बराबर है तो कोई बात नहीं, ठीक है, नहीं कटिंग करनी है। और अगर बराबर नहीं है तो आप पहले इनको दोनों को बराबर कर लें। और उसके बाद ये तिकोना हिस्सा यानी चौथा इंच जितना आप उसको बाहर निकाल लें। एक साइड से आप बाहर निकालेंगे, दूसरी साइड वाली पट्टी का तिकोना मुंह जो है वो अपना आप बाहर निकल आएगा, ये देखिए। और उसके बाद ये हमारी पट्टी का जॉइंट हो जाता है। आप नाखून से इस तरीके से प्रेस कर दें इसको, ये पट्टी हो जाएगी हमारी। और इसी तरीके से हमें ये सारे जॉइंट लगाकर बड़ी पट्टी बना लेनी है ब्लाउज़ के अकॉर्डिंग।
अब सबसे पहले हम जब स्टार्ट कर रहे हैं तो हमें क्या करना है, दोनों चीज़ों को नहीं खींचना है। जैसे हम जब नए नए सीखते हैं तो हमारा हाथ जो है वो बहुत टाइट चलता है, तो हम पट्टी के साथ में निचले हिस्से को भी खींच लेते हैं, उसके बाद हमारी पाइपिंग बिल्कुल नहीं बैठती। इसी तरीके से जो मार्जिन है वो बस इतना सा ही रखना है हमें, ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है। अगर ज़्यादा मार्जिन रख लेंगे तो पाइपिंग बारीक भी नहीं बनेगी, अच्छी भी नहीं बनेगी। और जहाँ पर ये गोलाई आ रही है वहाँ पर इस पट्टी को अच्छे से खींचना है। और मैंने पहले ही बता दिया, सिर्फ पट्टी को खींचना है, गले को आपको बिल्कुल नहीं खींचना है। तो इस तरीके से हमने अपनी और ये पट्टी अटैच कर ली है। अब देखिए जैसे ही हमने इस पट्टी को लगाया है कितना खिंचाव आ गया है ब्लाउज में। अब ये सलवट नहीं है, आप समझ रहे हैं कि ये सलवट आ गई है, तो ये सलवट नहीं है, ये खिंचाव है हमारा गले का। तो इस तरीके से जब हम लगाते हैं तो शोल्डर अपने आप अंदर की तरफ झुक जाते हैं और जो हमारा ब्लाउज है वो एकदम टाइट हो जाता है, गले के साइड से उतरता नहीं है बिल्कुल भी। अब उसके बाद हमें क्या करना है, ये अपनी साइड में रखना है कपड़ा और एक बार नाखून से इस तरीके से आप चाहो तो प्रेस कर सकते हो। हमें प्रेस नहीं करनी है, सिर्फ नाखून से इसको हल्का सा प्रेस कर लेना है। अब हम जैसे ही पाइपिंग को पलटेंगे, जैसे एक बार और ये इसके बाद दूसरी बार, इस तरीके से हमें पलट कर नीचे की साइड में देखना है कि हमें पट्टी जो है पाइपिंग पट्टी वो कितनी चाहिए पाइपिंग, उस हिसाब से हम इसे पलटते रहेंगे। यानी कि बारीक चाहिए या हल्का सा मोटा रखना चाहते हैं, जैसी भी आप चाहते हैं उस अकॉर्डिंग इसको फोल्ड करना है हमें नीचे की साइड से। तो ये हर थोड़ी थोड़ी दूरी पे आप इसको लेंगे, एक दो इंच एक दो इंच करके। ये देखिए नीचे की साइड से भी अंदर की साइड में फोल्ड हो गई है। तो जब हमारी ओरेब अच्छी होती है तो नीचे से भी फोल्ड करने में भी प्रॉब्लम नहीं आती, अपने आप ही वो फोल्ड होती जाती है। तो ये देखिए मैंने लगा दी है पाइपिंग। तो ये पाइपिंग आने के बाद ये सलवटें काफ़ी हद तक कम हो गई है और जो थोड़ी बहुत है वो आप प्रेस जब करेंगे इसको सिलने के बाद नया कपड़ा है प्रेस करना पड़ता है तो वो एकदम निकल आएंगी। और देखिए मैंने साढ़े पाँच इंच गला काटा था तो ये जो है पाँच इंच हो गया है, यानी कि अंदर की तरफ इसका झुकाव आ गया है। तो इसका मतलब है ये पाइपिंग परफेक्ट है और आपका गला बिल्कुल नहीं उतरेगा। तो ये देखिए मैंने प्रेस कर ली है। प्रेस करने के बाद यहाँ पर एक भी सलवट आपको नज़र नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप अपने ब्लाउज पर अपनी कुर्ती पर परफेक्ट पाइपिंग लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.